हेलो एवरीवन, मैं प्रिंस आप लोगों का वेलकम करता हूँ। आज हम लोग बात करेंगे लिस्ट के ऊपर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लिस्ट बहुत बार मैंने भी यूज़ किया है एंड बहुत लोग जनरली यूज़ करते हैं as an substitute of vector. ठीक है, अब वेक्टर का नाम मैंने क्यों लिया आगे डिस्कस करते हैं। तो what is list, list क्या है? तो basically it's an sequence container that allow non contiguous memory allocation. Sir समझ में नहीं आया, कुछ आसान तरीके में बताओ। तो चलो एक काम करते हैं, हम लोग कंपेयर करते हैं। ठीक है, ऐसा कंपेयर करना नहीं चाहिए बट फिर भी मैं अलग सेंस से बोल रहा हूँ, कंपेयर करते हैं वेक्टर एंड लिस्ट के बीच में। सर वेक्टर से क्यों कंपेयर कर रहा हूँ बताता हूँ। ठीक है, अब देखो मैं एक बात बताता हूँ, वेक्टर क्या है, एक सीक्वेंशियल, सीक्वेंशियल कंटेनर है, लिस्ट भी एक सीक्वेंशियल कंटेनर है। ऑब्वियसली ये कोई कंपैरिजन नहीं हुआ, बट आगे देखो बताता हूँ। It stores an element in contiguous memory allocation. अब देखो सीक्वेंशियल कंटेनर क्या मतलब हुआ, सीक्वेंशियल कंटेनर का मतलब हुआ कि ये जो है ये डेटा को स्टोर करता है लिंक करते हुए, मतलब कि जैसे कि मैंने चार डेटा लिए टू थ्री फोर फाइव, तो वो आपस में लिंक है, मतलब टू के बाद थ्री, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव मिलेगा ही मिलेगा। मतलब ऐसा नहीं है कि मैं सिंगल सिंगल डेटा एक क्लस्टर में स्टोर कर रहा हूँ, बस एक लिंक है, मतलब सीक्वेंशियल है। ये इंग्लिश का वर्ड है और कुछ नहीं, ज़्यादा फोकस मत करो इस पर, बस बता रहा हूँ कि सीक्वेंशियल कंटेनर का मतलब क्या हुआ, ये सीक्वेंशियली डेटा को स्टोर रख रहा है, डेट्स इट। वेक्टर क्या करता है कि वो कंटीजुअस मेमोरी एलोकेशन रखता है, मतलब कि बताता हूँ आगे। एंड ये क्या करता है कि non contiguous memory allocation store करता है, मतलब कि ये जो डेटा रखता है वो नॉन कंटीजुअस मेमोरी एलोकेशन होता है। अब इसका मतलब हुआ कि ये internally doubly link list use कर रहा है। अब यहाँ समझना स्टार्ट करो, मान लो चार एलिमेंट मुझे इंसर्ट करना है लगातार, तो सीक्वेंशियल कंटेनर होगा, तो हम वेक्टर भी यूज़ करते हैं, वेक्टर भी यूज़ कर सकते हैं, लिस्ट भी यूज़ कर सकते हैं। Is that clear? यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। नाउ अब लिस्ट यूज़ करेंगे तो टू थ्री फोर फाइव सीक्वेंशियली नहीं होंगे मेमोरी में, रैम में जो जगह स्टोर होगा वो सीक्वेंशियली नहीं होगा। जिनको मेरा डबली Linked List का लेक्चर याद होगा, मैंने बताया था, मैंने डायग्राम में समझाया था। देखो रैम के अंदर कैसे नोड एक दूसरे से इंटरलिंक रहते हैं, दूर दूर दूर, ठीक है, ज़रूरी नहीं वो सीक्वेंशियली स्टोर हो। तो यहाँ पे क्या होगा, बट ऑब्वियस है, एरे की तरह स्टोर होता है। अब देखो वेक्टर और लिस्ट किसी न किसी इंसान ने बनाया होगा, इसका लाइब्रेरी, प्री इनबिल्ट लाइब्रेरी कह सकते हो, जिसको हम लोग सिंपली लिख रहे हैं और यूज़ कर रहे हैं। लिस्ट लिखा, डेटा टाइप दिया, नाम दिया एंड स्टार्ट किया कि इंसर्ट करना है डेटा, कि डिलीट करना है, कि रिट्राइव करना है, ठीक है। तो हम लोग सिंपल सिंपल एज ए फंक्शन बनाया हुआ है, हम लोग उसको यूज़ कर रहे हैं, बना बनाया हुआ चीज़ है। लेकिन कहीं ना कहीं कोर में तो कोडिंग हुई होगी ना। अब कोर में तो हमारे पास वेक्टर और लिस्ट तो नहीं आता, स्टैंडर्ड टेम्पलेट लाइब्रेरी का मतलब ही है कि टेम्पलेट बना बनाया मिलेगा आपको। तो कोर में या फिर ये लोग Linked List यूज़ कर रहे हैं, डबली Linked List यूज़ कर रहे हैं, Array यूज़ कर रहे हैं। अब देखो मैंने वेक्टर सॉरी Queue और Stack बताया, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि Queue और Stack जो है वो STL से ही इम्प्लीमेंट होगा, उसको हम लोग बेसिक कोडिंग से भी लिख सकते हैं। अगर आप लोग बोलो तो मैं कोडिंग करके बताऊंगा, ठीक है, कमेंट करके बताओ क्या करना है। एंड Array क्या है, मतलब कि वेक्टर कैसे स्टोर कर रहा है, कहीं ना कहीं इंटरनली Array की तरह स्टोर कर रहा है। Linked List कैसे स्टोर कर रहा है, सॉरी list कैसे स्टोर कर रहा है, कहीं ना कहीं डबली Linked List की तरह अपने डेटा को स्टोर कर रहा है। Is that clear? यहाँ तक I hope कोई दिक्कत नहीं होगा। तो आप कोड करते हैं। अब देखो, अब देखो एक चीज़ और समझो कि डबली Linked List की तरह list जो, सॉरी फिर से list जो है वो कहीं ना कहीं अपने डेटा को डबली Linked List के फॉर्म में स्टोर कर रहा है। इट मीन्स व्हाट कि याद करो डबली Linked List में इंसर्शन डिलीशन काफ़ी आसान हुआ करता था। क्यों? बिकॉज हम लोग को ट्रैवर्स नहीं करना पड़ता था, ठीक है। जो मतलब ट्रैवर्स करते थे एंड uh, बीच में इंसर्ट करना है डेटा तो बीच में इंसर्ट कर दिए, पूरी की पूरी शिफ्ट नहीं करनी पड़ती थी। आई होप आपको ये सब चीज़ याद होगा। एंड वेक्टर में क्या था, सॉरी और Array में क्या था कि हम लोग को चीज़ों को शिफ्ट करना पड़ता था, बट नुकसान देखो Array में क्या था, ट्राइवर्सल आसान था। ट्राइवर्सल क्यों आसान था? ट्राइवर्सल बोले तो किसी भी एलिमेंट को फाइंड करना आसान था बिकॉज उसके साथ इंडेक्सेस अटैच हुए करते थे। हम लोग को हर एलिमेंट के साथ इंडेक्स मिलते थे free of cost. But link list या डबली Linked List में ऐसा कुछ भी नहीं था, हम लोग को स्टोर करना पड़ता था हेड वेरिएबल की हेड पॉइंटर, ठीक है, और वो किसको किसको पॉइंट कर रहा है। ऑल्दो मैं जो बताने आ रहा हूँ STL उसमें इसका कोई रिलेशन नहीं है, बट मैं फिर भी आपको एक डीप नॉलेज दे रहा हूँ कि list क्या करता है, कहीं ना कहीं वो कोर में अपने एलिमेंट्स को डबली Linked List के फॉर्मेट में स्टोर कर रहा है। वेक्टर क्या कर रहा है, कोर में कहीं ना कहीं अपने एलिमेंट्स को एज एन Array स्टोर कर रहा है। Is that clear? मतलब कहते हैं ना, एक Array के ऊपर एक टॉप लेवल चढ़ा दिया गया फंक्शंस का एंड दे दिया गया वेक्टर। डबली Linked List के ऊपर एक टॉप लेवल चढ़ा दिया गया फंक्शंस का, push pop push back pop back and दे दिया गया list. Is that clear? तो आई होप कि यहाँ तक जब क्लियर हो गया है तो ऑब्वियसली इट मीन्स कि वेक्टर और Linked List लमसम समान काम करेगा, बट अंतर कहाँ आ जाता है, कोर फंक्शनैलिटीज़ में। अब सर कब यूज़ करें? अब देखो, मान लो तुम लोग को इंसर्शन या डिलीशन कहीं फास्ट चाहिए होगा किसी कोई Program में, या तुम लोग कुछ ऐसा चीज़ बना रहे होगे, ठीक है, जिस Program में नीड होगा कि इसमें इंसर्शन काफ़ी कम टाइम ले या डिलीशन काफ़ी कम टाइम ले, तो obviously we prefer doubly link list. क्यों? बिकॉज इसमें आसान होता है कहीं भी इन एलिमेंट को इंसर्ट करना। Array में ये चीज़ प्रॉब्लम था बिकॉज हम लोग को उसको शिफ्ट करना पड़ता था अगर कहीं एलिमेंट को मिडिल में इंसर्ट करना हुआ था।
आई होप कि यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। कोड करना स्टार्ट करें कि कुछ सोचोगे या कुछ पूछोगे, पूछोगे तो कमेंट में पूछना, मैं कोड तब तक लिखवाता हूँ। आई होप कि बहुत दिक्कत नहीं आया हो। अगर स्टार्टिंग से वीडियो देख रहे होगे तो ऑब्वियसली कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब देखो लिस्ट नाम का हम लोग क्या करते हैं, पैकेज इंस्टॉल, इंस्टॉल बोल रहा हूँ, इंपोर्ट करते हैं, ठीक है। तो लिस्ट ऑटोमेटिक एक आ गया मेरे पास, सी प्लस प्लस का लाइब्रेरी फाइल, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, एज इट इज़ जैसे वेक्टर इंप्लीमेंट करते थे, जैसे Stack इंप्लीमेंट किया हम लोगों ने, उसी तरह इसको भी इंप्लीमेंट करेंगे। मान लो उसका नाम देते हैं लिस्ट वन, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। लिस्ट वन में पुश बैक करेंगे टेन। अब मैं बहुत आलसी हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, टाइम बचा रहा हूँ, ठीक है। Two and minus seven and three, starting में टेन नहीं लेते हैं वरना बोलोगे टेन सर का लगता है फेवरेट नंबर है, तो नाइन। इज दैट क्लियर ना? अब हम लोग चाहते हैं कि इस लिस्ट को प्रिंट करें। अब देखो, अब एक चीज़ दिमाग लगाओ, वेक्टर की तरह काम कर रहा है, इट मीन्स कि इसमें क्या आएगा, आइटरेटर्स आएंगे। इज दैट क्लियर? तो आइटरेटर कैसे बनाते थे, पहले बताओ आइटरेटर क्या था। वीडियो पॉज करो, सोचो। आई होप सोच लिया होगा, मुझे पता नहीं सोचा होगा, बट फिर भी मैं बता रहा हूँ। आइटरेटर क्या होता है कि एक तरह का पॉइंटर है जो कि इस तरह का जो कंटेनर है, लिस्ट एक कंटेनर है, वेक्टर एक कंटेनर है, उसमें अंदर जो एलिमेंट्स है उसको पॉइंट कर रहा होता है, उसको हम लोग कहते हैं आइटरेटर, ठीक है। तो लिस्ट लिखें, इंट लिखें and double colon iterator it, it दो एट दो कोई मतलब नहीं है, जस्ट लाइक मैंने आइटरेटर का नाम दे दिया, ठीक है। लेट सपोज अब मैंने इट में स्टोर क्या किया कि भैया लिस्ट वन डॉट बिगिन। अब याद करो बिगिन क्या देता था, फर्स्ट एलिमेंट का एड्रेस। तो एड्रेस स्टोर कराने के लिए star of it and and run करा के देखते हैं सर क्या आता है। नाइन, एग्जैक्टली फर्स्ट एलिमेंट नाइन होगा बिकॉज सबसे पहले हम लोगों ने नाइन को पुश किया। इज दैट क्लियर? अब ये बार बार कितना करेंगे, चलो एक फंक्शन बनाते हैं, फंक्शन बनाएंगे और भी सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो फंक्शन किस चीज़ का है, ये फंक्शन है कि हम लोग को एक लिस्ट प्रिंट करवाना है। तो वॉइड शो, अब लिस्ट देना है तो पैरामीटर लिस्ट पास करना पड़ेगा। तो बताओ इसको कि लिस्ट इस तरह से होगा, मानो लिस्ट का नाम पास करते हैं एल, मेरा मर्जी कुछ भी पास कर दो, प्रिंस भी पास कर सकते थे। बेसिकली ये इसी फंक्शन के अंदर काम करेगा। इस फंक्शन को इतना मतलब है कि एक लिस्ट मिला और उस लिस्ट का नाम क्या है, एल, मतलब कि उस लिस्ट का नाम एल है। अब उस एल के अकॉर्डिंग हम लोग काम करेंगे। इज दैट क्लियर? तो फॉर पहले तो एक आइटरेटर बना लेते हैं, ठीक है, लिस्ट इंट। आइटरेटर क्यों बना रहे हैं समझ में आएगा अभी, देखो आइटरेटर इट, सर यहाँ पे इट नीचे भी इट, तो कहीं दिक्कत ना हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होगा। मैं फिर कह रहा हूँ ये इसी फंक्शन के अंदर काम करेगा, ठीक है, इसे कहते हैं लोकल वेरिएबल। नाउ अब हम लोग क्या करते हैं, फॉर प्रिंट कराना है हम लोग को, तो इट बराबर, अब हम लोग का लिस्ट क्या मिला, L dot begin, is that clear. अब पहला आइटरेटर क्या है, अब हम लोग को लिस्ट जो मिला उस लिस्ट में हम लोग क्या किए, आइटरेटर इट को पॉइंट किए। इट किसको पॉइंट कर रहा है, एल डॉट बिगिन जो पहला एलिमेंट है, और तब तक चलेगा जब तक कि L not equal to L dot, sorry it not equal to L dot end आ जाए। जब तक कि देखो डॉट एंड क्या है ना, एल डॉट एंड क्या करता है, अगर तुम एल डॉट एंड प्रिंट कराओगे ना तुमको एरर आएगा। एरर क्यों आएगा, बिकॉज ये लिस्ट के सबसे लास्ट एलिमेंट के बाद वाले एलिमेंट को पॉइंट करता है। तो हम लोग ये पढ़ना चाहते हैं इसमें इट, हम लोग इसमें ये पढ़ते हैं कि स्टार्ट तो करो जहाँ पॉइंट कर रहा है पहला एलिमेंट, और तब तक देखो जब तक कहीं एंड तो ना मिल गया, ये नहीं पढ़ा, और फिर हम लोग उसको बढ़ाते जाते हैं प्लस प्लस से। अगर एंड नहीं मिल रहा है तब तक हम लोग क्या करेंगे, सी आउट स्टार एट। और देखो बहुत लोग सोच रहे हो सर कुछ ज़्यादा ही जल्दी जल्दी नहीं पढ़ा रहे हैं, बट ऐसा कुछ नहीं है यार। मेरे साथ क्या है, मैं, मैंने पहले काफ़ी अच्छे से बेसिक क्लियर करवा, करवा रखा है, एंड जो लोग बेसिक जिनका क्लियर है तो ऑब्वियसली उन्हें ये सब चीज़ काफ़ी मक्खन लग रहा होगा, लग रहा होगा कि यार एज इट इज़ सब चीज़ें रिपीट हो रही हैं यार। वेक्टर, वेक्टर मैंने टाइम दिया था, मैंने देखो वेक्टर का दो लेक्चर बनाए थे, उसमें मैंने क्यू के एक बनाया, Stack के एक बनाया, अभी इसके एक बना रहा हूँ, बिकॉज चीज़ें पूरी की पूरी सिमिलर है, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। एंड सी आउट, देखो सेम फंक्शन तो यूज़ कर रहे हैं, मतलब को-, कोई रॉकेट साइंस तो यूज़ कर नहीं रहे हैं अभी तक हम लोग, ठीक है। सी आउट अंडरलाइन चेंज कर दिए। अब हम लोग चाहते हैं भैया प्रिंट कर दो, तो ऑफ प्रिंट कर देते हैं, show and list one, is that clear. अब रन करके देखते हैं, yes minus nine two minus seven and three. I hope कि यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं हुआ होगा। सो कैसे बनेगा यार, आइटरेटर कोई बड़ी बात नहीं है, बस एक सिंपल सा चीज़ समझो, एज ए पॉइंटर ट्रीट करो, पॉइंटर मत मानो, एज ए ट्रीट करो। एल डॉट बिगन क्या करेगा कि लिस्ट का पहला एलिमेंट को पॉइंट करेगा, और वो किसको दे दिया, आइटरेटर को। पॉइंट करेगा इट मीन्स कि कुछ ना कुछ एड्रेस देगा, ऑब्वियसली वो एड्रेस किसको दे दिया, आइटरेटर को। अब आइटरेटर ने उस एड्रेस को पढ़ा, उस एड्रेस के एलिमेंट को एक्सेस करने के लिए स्टार डॉट स्टार इट किया। ऑब्वियसली अगर आपको पॉइंटर क्लियर है तो आपको पता होना चाहिए, अगर पॉइंटर वेरिएबल किसी चीज़ को या किसी एलिमेंट को पॉइंट कर रहा है और हम लोग को उस एलिमेंट को एक्सेस करना है तो स्टार पी टी आर लिखते हैं, जो पॉइंटर वेरिएबल का नाम है। Is that clear?
एंड तब तक बढ़ते गया जब तक कि उसको एंड ना मिल गया, ठीक है। अब दूसरा फंक्शन क्या है, पॉप। पॉप क्या करेगा, और यहाँ पॉप नहीं होगा, पॉप बैक होगा, लास्ट एलिमेंट हम लोग डिलीट करेंगे। तो list one dot pop back, is that clear. And फिर शो कर दो LIST वन, देखते हैं वाकई में डिलीट हुआ कि नहीं, चेक तो करना पड़ेगा। एंड एग्जैक्टली डिलीट हो गया last element, two my nine minus two seven three and ये। अब मान लो हम लोग चाहते हैं कि पहला एलिमेंट प्रिंट हो, ठीक है, तो पहला एलिमेंट प्रिंट हो तो सी आउट, तो ऑब्वियसली फ्रंट एलिमेंट प्रिंट हो, तो list one dot front, is that clear. मतलब देखो मैं कोई रॉकेट साइंस नहीं बता रहा, ठीक है, मतलब एज इट इज़ हमें बेसिकली STL का काम ही यही है कि काम आसान कर दो। तो काम आसान कर दो, थोड़ा ना कोडिंग में दिमाग लगाएंगे, फंक्शंस जो बने बनाए उसको इम्प्लीमेंट करना है। आप लोग क्या कर सकते हो, अगर आपको ज़्यादा कोडिंग करने का मन है, ज़्यादा सीखने का मन है, तो आप लोग कर सकते हो कि इस फंक्शन को खुद से बनाने की कोशिश करो, डॉट बैक एंड एंड एल, ठीक है। अब ये चेक करना है कि मान लो Array एम्प्टी है कि नहीं, तो सी आउट, अच्छा इसको जो ऐसे नहीं करते, रन करके देखते हैं इसको पहले, ये रन कर रहा है कि नहीं। ऑब्वियसली रन कर ही जाएगा बिकॉज फंक्शन है। फ्रंट में minus sorry nine and back में माइनस सेवन, माइनस सेवन क्यों सर, यहाँ पे माइनस थ्री था, बट देखो इससे पहले हम लोगों ने एक पॉप कर चुका है, तो मान लो इसको कमेंट कर देते हैं आपकी सुविधा के लिए, फिर से रन करके देखते हैं, तो ऑब्वियसली लास्ट में अब बैक में माइनस थ्री आएगा। इज़ डैट क्लियर? देखो माइनस थ्री आया। नाउ अब हम एक चीज़ चाहते हैं कि अब हम लोग चाहते हैं कि Array को क्लियर कर दें। मान लो तो हम लोग LIST वन डॉट क्लियर, ये क्या करेगा, पूरी के पूरे लिस्ट में जितनी भी एलिमेंट है सबको ख़त्म कर देगा। अब ख़त्म किया कि नहीं चेक करने के लिए क्या करते हैं, सी आउट एम्प्टी और नॉट, इज दैट क्लियर. अब ये कैसे चेक करेंगे, list dot list one dot empty, ठीक है। अब देखो ये क्या करता, अगर लिस्ट एम्प्टी हुआ, सॉरी एम्प्टी नहीं एम्प्टी हुआ, तो इसका मतलब कि लिस्ट खाली है, खाली है तो वन, खाली नहीं है तो जीरो। वन मतलब कि ट्रू, जीरो मतलब कि फॉल्स। यार मेरे वर्डिंग्स पे फोकस किया करो, बिकॉज बहुत सारे ना वर्डिंग्स में ही गेम क्लियर हो जाता है, फिर लगता है कि ऊपर से बाउंस कर गया। तो लिस्ट डॉट क्लियर पहले हम लोग खाली कर दिया है, तो ऑब्वियसली आंसर वन आएगा, यस एम्प्टी और नॉट वन, वन मतलब कि फॉल्स, सॉरी ट्रू मतलब कि लिस्ट एम्प्टी है। अगर हम इसे क्या करते हैं, अनकमेंट करते हैं, सॉरी कमेंट कर देते हैं, तब क्या आता है, यस जीरो, मतलब कि लिस्ट में एलिमेंट है। अब हम लोग चाहते हैं कि किसी एलिमेंट को इरेज करना। अब देखो एज इट इज़ तुम बताओ कि मैंने कोई भी फंक्शन वेक्टर के अलावा यूज़ किया, कुछ नहीं यूज़ किया, इक्का दुक्का चीज़ अलग होगा तो होगा, बट वो हमारे मेजोरिटी में यूज़ नहीं आता।
अभी तुम्हें फोकस करना है कि तुम्हें लिस्ट में विद्वान बनना है कि तुम्हें चीज़ों को यूज़ करने आना चाहिए। मेरे हिसाब से चीज़ों को यूज़ करने आना चाहिए, ठीक है। व्हाट वी वांट कि डिलीट करना, तो लिस्ट वन डॉट इरेज। अब इरेज क्या करेगा, कोई पार्टिकुलर एलिमेंट को डिलीट कर देगा। हम चाहते हैं लिस्ट वन डॉट बिगिन। हम लोग को इरेज के अंदर आइटरेटर पास करना पड़ता है, कुल मिला के एड्रेस देना पड़ता है। तो देखते हैं, तो शो करना पड़ेगा, sorry sorry copy and show करके देखते हैं कि डिलीट हुआ कि नहीं। नो, तो पहला एलिमेंट क्या था, एग्जैक्टली नाइन था, तो नाइन डिलीट हो गया, बचा क्या two minus seven three. Is that enough कि और फंक्शन करना है? आप और फंक्शन प्रैक्टिस कर सकते हो, बट बेसिकली मुद्दा क्या था समझाने का कि वेक्टर और लिस्ट लमसम सेम है, आप कुछ भी यूज़ करो, बट डिपेंड करता है कि आपको पर्पस पर क्या है। इंसर्शन डिलीशन अगर आप आसान चाहते हो तो ऑब्वियसली लिस्ट यूज़ करो, अगर आप चाहते हो ट्राइवर्सल आसान हो तो ऑब्वियसली आप वेक्टर यूज़ करो। दोनों में आप सेम कमांड यूज़ करेगा, बट बैक एंड जो कहते हैं ना बेसिक कोर में कुछ ना कुछ अलग फंक्शनैलिटी चल रही होगी, वो मैं समझा चुका हूँ। आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरे पुराने वीडियोज़ एक बार देखें, अगर आप कुछ और ज़्यादा सीखना चाहते हैं और अच्छे से कोडिंग करना चाहते हैं, बिकॉज मैंने काफ़ी सारे क्वेश्चंस कवर अप किए हैं competitive programming से ऊपर रिलेटेड, सी प्लस प्लस से रिलेटेड। मैंने कोड करना सिखाया है ताकि आप मेरे साथ साथ कोड कर सकें। अगर आपको अच्छा लगा मेरा चैनल तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यार प्लीज़ शेयर करो अपने दोस्तों के साथ ताकि मेरा मोटिवेशन और हाई हो, ताकि मैं और अच्छे से डिलीवर कर पाऊँ आउटपुट। आप मेरे साथ सोशल मीडिया पर कनेक्ट हो सकते हैं, Facebook पे एंड Instagram पे एंड ऑब्वियसली Hello World पे तो हो ही सकते हैं। प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करना एंड बेल आइकन जरूर दबाना ताकि कोई भी अगर मेरा नया वीडियो आता है तो आप उसे ज़रूर आपको नोटिफाई हो जाए कि हाँ Hello World से तरफ से कोई नया वीडियो आया। थैंक यू अगेन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।